हेलो स्टो वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल दोस्तो अगर आप भी कुछ इस तरीके से अपना कम्यूनिटी पोल बनाना चाहते हैं लेकिन दोस्तो आप बना नहीं पाते हैं तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए होने वाली है क्योंकि दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ इस तरीके से कम्यूनिटी बनाना सिखाऊंगा कि आप ऐसी कम्यूनिटी कैसे बना सकते हैं क्योंकि आपको भी अच्छी तरीके से पता है कि इस तरीके की कम्यूनिटी टैब बहुत ही ज़ादा वायरल होती है है हमारे सत बने रहेगा एंड तक आपको वीडियो देखना है बिना स्किप किये डिटेल में आपको सारी चैने बताने वाला हूं कि इस तरीकी की कम्यूटी आप कैसे बना सकते हैं उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं क्या है तो आरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और प्लैकन को दबाना बिलकुल ना मुलेगा तो दोस्तों मैं आपको लाइक प्रूफ दिखाने भी बाला हूं कि इस तरीकी की जो कम्यूटी है वो कितनी ज्यादा वाइरल होती है और उससे सब्सक्राइब करके रखा हुआ है तो दोस्तों ये चैनल है एक वरेंशोर्ड टेक की नाम से अब दोस्तों हम जब इसकी कम्यूटी में जाते हैं सबसे पहले आप यहांपर देखे कि कितनी ज़्यादा वाइरल जाती है इसकी कम्यूटी को देखेंगी तो यहांपर आप और दोस्तो coloring वाली मैं दिखा देता हूँ वो तो और भी ज़्यादा viral होती है यहाँ पर जो coloring वाली community है वो आप देख सकते हैं जैसे कि तीथ वाली है तो आप देखिए टीथ कैसे color के होंचे यह white color के तो 2.3 million यहाँ पर vote आई है अब इसी तरीके से आप देख सकते हैं कितनी जाद हो रही है जबकि subscribers भी नहीं एतने के तो आप देख सकते हैं दो लाग 82,000 subscribers हैं और community tab यहाँ पर millions में viral हो रही है दोस्तो अब मैं आपको यह बता देता हूँ कि आखिरकार आपको ऐसी community बनानी कैसी है सबसे पहले तो दोस्तो आप किसी वी चीज का यहाँ पर photo download कर लीजे जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैं डाल देता हूँ माली जिम मुझे कोई भी यहाँ पर काजू की बनानी है जैसा मैं ने आपको यहाँ पर दिखाया था community tab काजू की बनानी है तो दोस्तों यहाँ पर मैं डाल देता हूँ काजू image तो जैसी मैं यहाँ पर सर्च कर गेलिरी में आने के बाद, अब दूस्तो, ये तो केवल हमारी जो रियल काजी होते हैं, उस कलर के है, अब इसका कलर कैसे हमको चेंज करना है, सबसे पहले दूस्तो आपको एक एप की जरुरत पनने वाली है, जो कह है पक्स आर्ट, आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक प्सार चेंज कैसे करना है वो देख लीजिए, तो दोस्तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक tool वाला option देखने हो मिल जाता है, इस पर आपको click कर देना है, जैसे इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे option आ जाएंगे, अब यहाँ पर आपको एक adjust वाला option देखने ह मिल जाता है इस पर जैसी क्लिक करेंगे तो यहां पर आपके सामने एक लाइन आ जाती है जो कि बीच में आप देख सकते हैं अब दोस्तों आपको इसको थोड़ा सा राइट मार राइट की तरफ खिसकाना है तो आप देख सकते हैं इसका कलर है वो चेंज हो गया है ग्रीन हो गया है अब दोस्तों थोड़ा सा और खिसकाना है तो आप देख सकते हैं यहां पर ब्लू हो गया है ऐसे ही दोस्तों आपको यहां पर अलगलग कलर को चूज करना है अब दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारा तो आपको tool वाले option पर जाना है tool वाले option पर यागने एडजेस्ट पर जाना है और फिट दुबारा से hue वाले option पर जाना है अब दुस्तु आपको एक color और यहाँ पर बना लेना है तो हमारा purple हो गया और हमारा green हो गया अब दुस्तु तो यहाँ पर हम tool वाले option पर click करके adjust कर लेते हैं adjust पर hue पर आ जाते हैं hue पर आने के बाद दूस्तो यहाँ पर हम कर लेते हैं इसको blue blue कर लेते हैं तो blue के बाद यहाँ पर आ जाते हैं हम इसको save करने save कर देते हैं यहाँ से सेव होने के बाद दोस्तो हमारे सामने अब हमारे पास चारो हमारे जो फोटो हैं वो आचुके अब आप देख सकते हैं हमारे चारो अलग कलर के आचुके हैं अब सबसे पहले आपको अपना YouTube एप ओपन कर लेना है YouTube एप open करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक plus वाल आइकन देखने को मिल जाता है आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर आप जहां से आप community post करते हैं तो यहाँ पर आपको एक option देखने मिल जाता है create a post नीचे सबसे नीचे आपको इस पर click कर दिना है click करने के बाद दोस्तो अब यहाँ पर आपको अपना poll select करना है यहाँ से नीचे से आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास option आ जाते हैं इन पर आपको यहाँ पर click कर दिना है इस पर और यहाँ पर आपको image वाले option को select कर लेना है आप दूस्तों जैसे यहां पर दुबारा से समझ लीजे एक बार यहां पर आपको तीन option दिये जाते हैं नीचे आप देख सकते हैं तो दूस्तों आपको सबसे पहले वाले option पर क्लिक करना है पोल वाले option पर और यहां पर आपको image वाले option को select कर लेना है नीचे आप देख सकते हैं, दो ओप्षन आ रहे हैं, text का और image का, आपको image वाला select कर लिए और यहाँ पर आपको, को दो option add और कर लेते हैं आपको add option का यहाँ पर एक बटन दियाता है तो आप देख सकते हैं हमारे पास 4 options टूटल आ चुके आप पहली में यहाँ पर आपको image select कर लेना है कोई भी आपको जो अच्छा लगे आप 4 image को यहाँ पर select कर लीजिए अलग-अप्शन में जैसे मैं select क कर सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पर 4 option है वो आ चुके हैं चार फोटो हैं वो यहाँ पर आ चुके अब सबसे पहले यहाँ पर आपको ask your community आप क्या पूछ रहे हैं सबसे पहले आपको यहाँ पर question डाल देना है तो दोस्तों मैं यहाँ पर डाल दे अब देख सकते हैं हमने यहाँ पर डाल दिया है वाट इस दा एक्चूल क्लर उफ काजू अब दूस्तों यहाँ पर आपको ड़ाल देना है कलर रहें जो भी तुस्तों यहाँ पर मैं टैप करता हूं इस पर अपने को green color का पहले यहाँ पर फिद एमोजी के लिए दोस्तो हम थोडा सा नीचे आ जाते हैं यहाँ पर तो emoji select करना है हमको green color का green color का कोई भी circle choose कर सकते हैं कोई भी चीज आप याँ पर green color का choose कर सकते हैं तो जैसे मैं आपको बता रहा हूँ आपको उसी तरीके से यहां पर community बनाना एक तम अच्छी तरीक से तो जोस्तो ग्रीन कलर का हमारे यहां पर आ चुका है हम चार ball select कर लेंगे यहां पर और बीच में हाँ पर हम type कर देंगे green तो दोस्तो हमारा color है वो यहाँ पर type हो गया है और हमारा अच्छा भी लग रहा है देखने में इने emoji से अब दोस्तो ऐसी यहाँ पर आपको यह थोड़ा सा purple color है उसको select करना है उसके लिए आपको थोड़ा सा नीचे आना है और circle यहाँ पर select कर लेना है उसी तरीके से आपको यहाँ पर colors के नाम डाल देने हैं तो दोस्तो यहाँ पर हमने सारे colors डाल दिये हैं colors डालने के बाद अब यहाँ पर आपको public करना है अपना post तो public कर सकते हैं या फिर आपको schedule करना है तो schedule कर सकते हैं आप करना चाहते हैं वैसा कर सकते हैं करने के बाद यहां पर आपको पोस्ट पर क्लिक कर देना है जैसी क्लिक करेंगे तो आपका जो कम्यूटी है वो यहां पर पोस्ट हो जाएगा तो दोस्तो आप देख सकते हैं यहां पर यहां पर यहां पर पोस्ट हो जाएगा तो दोस् आप समाझ सकते हैं कि इनका community बहुत ज़्यादा viral हो रहा है तो community viral हो रहा है तो इनके subscribers यहापर काफी ज़्यादा बढ़ रहे हैं तो दोस्तो आपको भी कुछ इस तरीके से अपना community बनाना है और community पोल यहाँ पर post करना है क्योंकि दोस्तो अगर आपका community यहाँ पर viral हो जाता है तो आपका YouTube चैनल है वो काफी अच्छा grow कर जाएगा और grow कर जाएगा तो दोस्तो आपके subscribers बढ़ेंगा और videos पर भी reach बढ़ेगी तो दोस्तो आपको ऐसी community पोल बनाना है और अपनी channel पर post भी करना है तो दोस्तो आपको यह आज की जानकारी है वो कैसी लगे है मैं comments में जरूर बताएं और उस वीडियो ची लगे हो तो वीडियो को like करके चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आकन को दबाना बिलकुल ना भूलिएगा तो दोस्तो आज की इस knowledgeable and interesting वीडियो में वस्तना ही मिलते हैं अगली ही वीडियो में आपके लिए कुछ knowledgeable and interesting लेकर तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातरा